देखा जाए आज हम लोग जो है एडिशनल एक्सरसाइज का 1.32 देखने वाले हैं, ठीक है। इसमें ए और बी करके दो क्वेश्चन है। एक में बोल रहा है क्या कि मल्टीपल चार्ज के सिस्टम के लिए मल्टीपल चार्जेस वगैरह रखा हुआ है, उसके वजह से किसी पॉइंट पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड मेरा किसी पॉइंट पर जो है इलेक्ट्रिक फील्ड का मान ज़ीरो है, यानी कि वो एक इक्विलिब्रियम पोजीशन है, ठीक है। तो साबित करना है कि वो इक्विलिब्रियम पोजीशन जो होगा वो मेरा एक अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन होगा। जैसे कि अगर मान लिया जाए Q1, Q2, Q3, Q4, ठीक है, Q5 है, Q6 है, ढेर सारा चार्ज है, Q7 है, ढेर सारा चार्ज है। सभी चार्ज की वजह से यहाँ पर एक कोई ऐसा पॉइंट है, मान लिया जाए इस पॉइंट का नाम हम ले लेते हैं क्या, ए। एक ऐसा पॉइंट है जिस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मान क्या है, ज़ीरो है, ठीक। ढेर सारे चार्जेस की वजह से एक किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मान क्या है, ज़ीरो है, तो वो डेफिनेटली क्या है, एक नल पॉइंट है, उसको कहेंगे। नल पॉइंट कहने का मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मान ज़ीरो है। यहाँ पर अगर हम लोग कोई दूसरा कोई भी चार्ज अगर ला करके रख दें, एक टेस्ट चार्ज ही ला करके अगर रख दें यहाँ पर, तो उस पर लगने वाला नेट फोर्स मेरा क्या हो जाएगा, ज़ीरो होगा। यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मान, नेट वैल्यू इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड का नेट वैल्यू ज़ीरो है। अच्छा, अब एक चीज, अगर यहाँ पर हम कोई भी टेस्ट चार्ज, यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड का मान ज़ीरो है, यहाँ पर अगर कोई भी हम लोग टेस्ट चार्ज रखते हैं, मान लिया जाए Q0 अगर टेस्ट चार्ज रखते हैं, तो उस पर लगने वाला नेट फोर्स क्या होगा, ज़ीरो, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का मान यहाँ पर ज़ीरो है, ठीक। अब एक बात हमको ये साबित करना है कि इन सब के वजह से जो यहाँ पर मेरा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो हो रहा है, तो यहाँ पर रखे गए चार्ज पर लगने वाला फोर्स मेरा ज़ीरो होगा। तो नेट फोर्स जब ज़ीरो होगा यहाँ पे रखने वाले किसी भी चार्ज पर नेट फोर्स का मान जब ज़ीरो होगा, तो डेफिनेटली ये एक इक्विलिब्रियम पोजीशन हो गया, ये एक ऐसा पॉइंट हो गया जहां पर कि अगर आप कोई भी चार्ज रखोगे तो उस पर लगने वाला इलेक्ट्रिक फोर्स मेरा ज़ीरो होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है यहाँ पर, इलेक्ट्रिक फील्ड का मान ज़ीरो है। तो डेफिनेटली ये एक इक्विलिब्रियम पोजीशन है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि डेफिनेटली ये क्या है, इक्विलिब्रियम पॉइंट है, नल पॉइंट है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि ये क्या है, एक इक्विलिब्रियम पॉइंट है, इक्विलिब्रियम पॉइंट है, ठीक है। लेकिन हम लोग को ये साबित करना है कि डेफिनेटली ये जो इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा ना, वो एक अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा। अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पॉइंट कहने का मतलब क्या हो गया, जैसे कि देखा जाए हम लोग अगर कोई एक कटोरा है इस तरीके से, कटोरा को पलट करके रख दिए हैं, या फिर एक हेमिस्फीयर ही है या कोई भी चीज़ है, स्फीयर ही है, उसको ऊपर से ऐसे पलट कर रख दिए हैं। यहाँ पर अगर कोई एक छोटा सा टुकड़ा रखते हैं अगर इस छोटे से टुकड़े को हम लोग फोर्स लगा करके हल्का सा ऐसे अभी इसको देखा जाए तो इस पर लगने वाला नेट फोर्स तो मेरा जीरो है, और ये बेचारा शांति से है, कोई इस पर नेट फोर्स नहीं लग रहा, कोई इधर उधर मूवमेंट नहीं है। लेकिन अगर इसको ऐसे हल्का सा मार दे तो क्या होगा, ये यहाँ से खिसक करके इधर साइड हो जाएगा। तो जब यहाँ से खिसक करके साइड होकर के इधर गिर जाएगा, चला जाएगा, वापस अपना पोजीशन पे आने का कोशिश तो नहीं करेगा। तो ये अभी इक्विलिब्रियम में है, लेकिन ये इक्विलिब्रियम मेरा एक अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है, क्योंकि यहाँ से अगर हम जरा सा भी खिसकाएंगे तो ये जगह छोड़ देगा, अपना पोजीशन को वापस आने का कोशिश नहीं करेगा। ठीक, अच्छा ये हो गया क्या, अनस्टेबल का मतलब ये चीज होता है रिगेन नहीं करता अपने पोजीशन को। लेकिन स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब क्या हो जाता है, स्टेबल और अनस्टेबल का जो वीडियो है उसको देखा हुआ होना चाहिए, खैर पढ़ाए हुए हम। यहाँ पर देखा जाए जैसे एक ब्लॉक है, इसको रखे, कटोरा है उसी में यहाँ पर इस तरीके से ऐसे रख दिए, कहीं पर भी साइड ले जा करके अगर छोड़ देंगे इसको तो फिर से वापस वहीं आ जाएगा। कहीं भी साइड ले जाएंगे, ले जा करके छोड़ेंगे तो क्या होगा, वो वापस, सॉरी यहीं रहना चाहिए था, ठीक है, खैर कोई नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से कहीं पर भी ले जाएंगे, ले जा करके छोड़ेंगे तो ये क्या होगा, अपना जो मेन पोजीशन है वहीं पर आने का कोशिश करेगा बार बार। तो ये एक इक्विलिब्रियम पोजीशन है क्योंकि इस पर लगने वाला नेट फोर्स अभी जीरो है, लेकिन इस कंडीशन में क्या है कि जरा सा भी खिसका के छोड़ दो तो वापस वहीं आएगा, इधर भी खिसका के छोड़ दो तो वापस वहीं आएगा, खिसका के छोड़ दो तो वापस वहीं आएगा, गोल है इस तरीके से। तो ये एक इक्विलिब्रियम पोजीशन तो है साथ ही साथ, लेकिन क्या है, स्टेबल है। क्यों? क्योंकि अपना पोजीशन को बार बार वापस पाने का कोशिश करता है यहाँ पर। तो हमको यहाँ पर ये दिखलाना है कि सभी चार्जेस के वजह से जो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा ना, वो जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा मेरा, ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, तो ये पॉइंट मेरा क्या है, नल पॉइंट है। यहाँ पे रखे गए किसी भी चार्ज पर लगने वाला नेट फोर्स मेरा जीरो है, तो नेट फोर्स जीरो है तो ये इक्विलिब्रियम में तो है। नेट फोर्स जीरो होने का मतलब ही होता है इक्विलिब्रियम में होना। तो इक्विलिब्रियम में है, लेकिन वो इक्विलिब्रियम मेरा एक अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है, यानी कि अगर चार्ज को हम जरा सा भी खिसका देंगे तो फिर से वापस उसी जगह पे नहीं आएगा। यही चीज़ हमको साबित कर देना है। तो एक चीज़ देखा जाए, जरा सा देखा जाए, यहाँ पर लगने वाला नेट इलेक्ट्रिक फील्ड मेरा जीरो है, तो अगर मान लिया जाए टेस्ट चार्ज कैसा होता है, प्लस प्लस चार्ज है, पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है, ठीक है। अगर हम लोग ऐसा काम करते हैं कि यहाँ पर मान लिए कि ये एक इक्विलिब्रियम पोजीशन तो है, पॉइंट तो है, लेकिन मान लिया जाए कि ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है। कैसा मान लेते हैं हम लोग, एक कंट्राडिक्शन से इसको इस क्वेश्चन को डील करेंगे। NCERT के आंसर में भी इसी बात को बताया है। हम लोग जैसे मान लिए कि यहाँ पर ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है, क्या मान लिए कि ये क्या है, एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब ये कहने का हुआ कि इसके पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ना वो रेडियली इनवर्ड होगा। अगर इनवर्ड होगा तभी तो क्या काम होगा, क्यों रेडियली इनवर्ड ही क्यों?
क्यों होगा इस, क्यों सोचे, अगर ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है या स्टेबल इक्विलिब्रियम पॉइंट है तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मान इनवर्ड होना चाहिए, रेडियली इनवर्ड होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि अगर हम लोग एक प्लस क्यू चार्ज को रखते हैं, test charge, positive test charge को रखते हैं, तो ये पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को अगर देखा जाए तो यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर रखा हुआ। अगर हम इस टेस्ट चार्ज को यहाँ लेकर के जाते हैं तो इलेक्ट्रिक यहाँ पर ले जा करके छोड़ेंगे तो इस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को जैसे ही यहाँ ले जा करके छोड़ेंगे तो ये वहाँ पर जो रखा हुआ पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है उस पर along the electric field force लगता है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की दिशा में फोर्स लगता है और वो चार्ज फिर से वापस खिसक के मेरा यहीं आ जाएगा। अगर इस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को हम लोग खिसका करके यहाँ लेकर के आ गए, फिर छोड़ेंगे तो क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज पर along the electric field force लगता है, फिर से पॉजिटिव चार्ज वापस यहीं आ जाएगा। अगर इसी पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को हम लोग इधर खिसका कर लेकर के जाते हैं, छोड़ेंगे, तब भी ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये चार्ज क्या हो जाएगा, वापस यहीं पर आ जाएगा ना, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज पर along the electric field force लगता है। किधर भी ले जाएंगे छोड़ेंगे वापस वहीं आ जाएगा, कहीं भी ले जाएंगे छोड़ेंगे वापस यहीं आ जाएगा। ऐसा कब होना चाहिए? जब ये सारे चार्ज के द्वारा यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है मेरा इस पॉइंट पर रेडियली इनवर्ड होना चाहिए। रेडियली इनवर्ड मतलब ऐसे ही इसी पॉइंट पे एकदम ऐसे सीधा सीधी ऐसे ऐसे इस पॉइंट के रेडियस के अलोंग एकदम ऐसे सीधा सीधी अंदर की ओर होना चाहिए। होना चाहिए कब होना चाहिए? अगर ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है तब ऐसा होना चाहिए, तब ना पॉजिटिव चार्ज को हम लोग जरा सा भी इधर भी खिसकाएंगे छोड़ेंगे तो वापस यहाँ आ जाएगा, छोड़ेंगे यहाँ पर भी अगर लेकर के गए इधर इस डायरेक्शन में और ले जा करके छोड़ेंगे तो चार्ज क्या हो जाएगा, वापस आ जाएगा। अगर इसी पॉजिटिव चार्ज को, टेस्ट चार्ज को हम लोग क्या करते हैं, जरा सा भी इधर ले जाएंगे छोड़ेंगे तो क्या होगा, along the electric field force लगेगा पॉजिटिव चार्ज पर, वापस यहीं आ जाएगा। इसको यहाँ पर भी अगर लेकर के जाएंगे छोड़ेंगे, इस पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को अगर इधर भी लेकर ये इस पॉइंट से अगर खिसका करके यहाँ भी लेकर के जाएंगे और छोड़ेंगे तो फिर से वापस फोर्स लगेगा और यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग क्या कर लिए सबसे पहले, let us assume that point A is a stable equilibrium point. ठीक है, हम लोग मान लिए कि ये क्या है, एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पॉइंट है। तो जब ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पॉइंट है तो उसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहाँ पर मेरा क्या होना चाहिए, रेडियली इनवर्ड होना चाहिए। ठीक, क्यों इनवर्ड होना चाहिए हम लोग समझ गए, क्योंकि अगर तभी तो चार्ज रखेंगे पॉजिटिव टेस्ट चार्ज, जरा सा भी खिसकाएंगे छोड़ेंगे तो फिर से वापस आ जाएगा, कहीं भी ले जाएंगे खिसकाएंगे छोड़ेंगे तो फिर से वापस ये आ जाएगा। ठीक है, अच्छा ये मान लिए हम लोग यहाँ पर अगर कोई टेस्ट चार्ज रखेंगे तभी ऐसा होगा ना, ठीक है, और उसको खिसकाएंगे तो ऐसा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, रेडियली इनवर्ड होना चाहिए। रेडियली कैसा होना चाहिए, इनवर्ड होना चाहिए। ठीक है, ये इस ए पॉइंट पर, यहाँ पर जो ये पॉइंट है वो मेरा क्या है, ए पॉइंट है, इस पॉइंट पर। ठीक, अब एक चीज़ देखा जाए तो जैसा NCERT में बताया गया है उसी के अकॉर्डिंग हम लोग इसको बात कर रहे हैं। ठीक है, देखा जाए जैसे कि अगर इसके चारों तरफ हम लोग एक गॉसियन सरफेस एज्यूम करते हैं, तो गॉसियन सरफेस अगर एज्यूम करते हैं तो देखा जाए तो अकॉर्डिंग टू गॉस लॉ जो फ्लक्स होता है मेरा वो क्या होता है, क्यू इनसाइड डिवाइडेड बाय क्या, epsilon naught होता है, ये चीज़ तो हम लोग को मालूम है। अच्छा ठीक है, और एक बात, फ्लक्स की अगर बात करें, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ फ्लक्स तो मेरा होगा। कैसे पता चला है हमको कि यहाँ पर कुछ ना कुछ फ्लक्स होगा? अगर ये गॉसियन सरफेस है तो यहाँ पर कुछ ना कुछ फ्लक्स होगा। क्यों फ्लक्स होगा? क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अंदर की तरफ जा रहा है, अंदर की तरफ जा रहा है, अंदर की तरफ जा रहा है। एरिया वेक्टर इस तरफ होता है कि नहीं, सरफेस पे परपेंडिकुलर, और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, अंदर की तरफ। इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच 180 डिग्री का एंगल। अच्छा, 180 डिग्री का एंगल तो निगेटिव में ही सही, निगेटिव ही, लेकिन कुछ ना कुछ अमाउंट में तो फ्लक्स होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इससे अंदर जा रहा है, अंदर की ओर जा रहा है, तो निगेटिव में ही होगा, सम वैल्यू होगा, सम वैल्यू होगा किसका, फ्लक्स का। ठीक है, हम लोग क्या माने, ये एक ऐसा नल पॉइंट है, एक ऐसा पॉइंट है जहां पर रखने वाले चेस्ट चार्ज पर लगने वाला नेट फोर्स तो जीरो होगा, लेकिन वहां पर डेफिनेटली तब तो, और ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड मेरा क्या होना चाहिए, अंदर की तरफ होना चाहिए, तो फ्लक्स भी कुछ ना कुछ आएगा, निगेटिव में ही सही लेकिन आएगा कुछ ना कुछ। अब इसको मिटा रहे हैं, देखा जाए गॉस लॉ के अकॉर्डिंग, गॉस लॉ के अकॉर्डिंग अगर बात करें, अकॉर्डिंग टू क्या, गॉस लॉ, तो गॉसेस लॉ के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो फ्लक्स जो होता है यहाँ पर इस गॉसियन सरफेस के थ्रू, फ्लक्स का फॉर्मूला तो क्या होता है मेरा, Q inside by epsilon naught. अच्छा, अंदर में तो चार्ज जीरो है, इस स्फीयर के अंदर में चार्ज अभी रखे नहीं ना है कोई जी। हम ये बता रहे हैं कि अगर यहाँ पे कोई टेस्ट चार्ज रखेंगे तो उसको खिसकाने पर, छोड़ने पे वहां वापस आएगा, ये ऐसा होगा। लेकिन यह अभी क्या है, एक नल पॉइंट है। यहाँ पर अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, कोई टेस्ट चार्ज या कोई चार्ज अभी रखा हुआ नहीं है, इस गॉसियन सरफेस के अंदर में कोई चार्ज है नहीं, तो जब कोई चार्ज नहीं है तो डेफिनेटली मेरा जो फ्लक्स है वो क्या होगा, जीरो। अच्छा, फ्लक्स क्या होना चाहिए, जीरो, क्योंकि फ्लक्स का गॉस लॉ का कहना है कि फ्लक्स जो होता है वो अंदर में रखे गए चार्ज अब बटे क्या एप्सिलॉन not पर डिपेंड करता है, अंदर में रखे गए चार्ज पर निर्भर करता है। तो अंदर में चार्ज नहीं है इस स्फीयर के, तो अंदर में चार्ज नहीं है तो क्या है, फ्लक्स भी मेरा क्या हो गया, जीरो। ठीक है, फ्लक्स मेरा जीरो। लेकिन अगर हम लोग इस पॉइंट को एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पॉइंट मानते हैं तब तो उसके अकॉर्डिंग तो यहाँ पर तो फ्लक्स होना चाहिए। तो स्टेबल इक्विलिब्रियम अगर हम लोग इसको मानते हैं तो यहाँ पर इनवर्ड इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होने के कारण यहाँ पर कुछ ना कुछ फ्लक्स का मान होना चाहिए, निगेटिव वैल्यू सही लेकिन फ्लक्स होना चाहिए। मगर गॉस लॉ क्या कहता है कि फ्लक्स नहीं होना चाहिए, तो गॉस लॉ तो ज़्यादा सही है ना। तो गॉस लॉ जब कह रहा है कि अंदर में यहाँ पर इस एरिया से फ्लक्स नहीं होना चाहिए, तो यानी कि जो हम लोग जो इसको स्टेबल पॉइंट मान करके जो नेट फ्लक्स का वैल्यू जो दिखला रहे हैं, कुछ ना कुछ वैल्यू की बात कर रहे हैं, वो मेरा मानना गलत है, वो मेरा मानना गलत है। यहाँ पर जो हम लोग इस तरीके से मान लिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इस तरीके से होगा अंदर की ओर, इसको स्टेबल मानते हुए, तो वो मेरा मानना क्या हो गया, गलत है। कॉन्ट्राडिक्शन से इसको सॉल्व करना है, मान लेना है पहले और उसको फिर बाद में गलत साबित कर देना है इसी चीज़ को। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब यही होता है। तो हम लोग यहाँ पर उस पॉइंट को लिख लेते हैं यहाँ पर कि हम लोग क्या आते हैं, जो माने हैं हम लोग के मानने के अनुसार जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को यहाँ पर एज्यूम किए, वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का मानना मेरा क्या है, गलत है।
ठीक, लिख देते हैं जरा सा। हाँ, तो क्या लिख लिया हम लोग कि the pattern of electric field at null point A, यहाँ जो नल पॉइंट मान लिए ए, इस पॉइंट पर जो हम लोग पैटर्न की बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड का पैटर्न ऐसा होगा ना, which we assumed is not possible, जो कि हम लोग एज्यूम किए हैं ना, let us assume that कि ए मेरा क्या है, इक्विलिब्रियम पॉइंट है, तो यहाँ पर ऐसा होना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड, वो मेरा क्या है pattern which we assumed is not possible, ये मेरा पॉसिबल ही नहीं कि यहाँ पर ये मेरा क्या हो, एक स्टेबल इक्विलिब्रियम वाला पोजीशन हो जाए या पॉइंट हो जाए, ये मेरा पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड ही ऐसा संभव नहीं है यहाँ पर, ठीक। तो therefore the null point A जो है ना, ए वो क्या है मेरा, एक अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पॉइंट है। स्टेबल मान करके यहाँ पर जो काम किए, इलेक्ट्रिक फील्ड का पैटर्न दिखाए, वो मेरा पॉसिबल ही नहीं। अगर ये स्टेबल है तो उसके हिसाब से ऐसा इलेक्ट्रिक फील्ड का पैटर्न होना चाहिए, और अगर ऐसा होना चाहिए तो गॉस लॉ तो उसको गलत साबित कर देता है, तो ऐसा पैटर्न तो मेरा पॉसिबल ही नहीं है। तो डेफिनेटली जो ये पोजीशन है मेरा, ये एक स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन नहीं बल्कि एक क्या है, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन, यानी कि यहाँ पर से चार्ज को अगर जरा सा भी खिसका करके छोड़ेंगे तो वो उधर ही चला जाएगा, वापस नहीं आएगा, ठीक है। हाँ, जब तक यहाँ पर रहेगा तब तक इस पर लगने वाला नेट फोर्स भले ही जीरो रहे, लेकिन अगर इसको इधर उधर खिसकाएंगे तो मेरा वो क्या होगा, उधर का उधर ही रह जाएगा, वापस नहीं आएगा। इसी सेम सिचुएशन को हमको बी नंबर में भी डील करना है, तो हम लोग अब इसका स्क्रीनशॉट लिया जाए। अब हम लोग बी नंबर पर बात करते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन रह जाता है इस टॉपिक में। ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें क्या बोलते हैं, बहुत सारे बच्चे लोगों को मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि थोड़ा थोड़ा मतलब अनसेटिस्फैक्शन तो रह ही जाना है, ठीक है, इतना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, टेंशन नहीं लेना। अब बी नंबर पर बात करते हैं। हाँ, देखा जाए बी नंबर में क्या बोल रहा है कि एक लाइन पर ये दो चार्ज का एक सिस्टम है, यहाँ पर भी एक प्लस क्यू चार्ज है, यहाँ पर भी एक प्लस क्यू चार्ज है, सेम मैग्नीट्यूड और सेम साइन का चार्ज लेना है, यही कह रहा है क्वेश्चन में। यहाँ पे भी चार्ज है, यहाँ पे भी चार्ज है, ठीक। अब यहाँ पर ये एक ऐसा क्या है, नल पॉइंट है, यानी कि यहाँ पर अगर हम लोग कोई ये एक ए पॉइंट है, ए पॉइंट पर अगर हम लोग कोई प्लस क्यू चार्ज लेते हैं तो प्लस क्यू चार्ज लेते हैं तो ये क्या करेगा, जितना ताकत से इसको, ये बीच वाला पॉइंट है, ये जितना ताकत से इसको इधर धकेलेगा, ये भी उतना ही ताकत से इसको इधर धकेलेगा, तो नेट फोर्स इस पर क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है, नेट फोर्स जीरो हुआ, ठीक है, नेट फोर्स जीरो हुआ। अब क्या बोलते हैं, इसको देखा जाए तो ये बोल रहा है क्या कि इस एक चीज़ देखा जाए इसमें, अगर हम लोग इसी चार्ज को अगर अलोंग the line इस तरफ अगर हम लोग खिसकाते हैं, मान लिया जाए यहाँ से खिसका करके क्या किए, यहाँ लेकर के आ गए, यहाँ से खिसका के यहाँ लेकर के आएंगे, तो यहाँ जैसे ही लेकर के आएंगे तो देखो तो क्या होगा, क्या होगा, यहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ जैसे इसको और इसको क्या किए हुए, एकदम काटी से यहाँ ठोक दिए, यहाँ पर भी काटी ऐसे ठोक दिए, फिक्स कर दिए, ये भी क्या है मेरा फिक्स है, ये भी क्या है मेरा फिक्स है। हम लोग सिर्फ यहाँ पर से क्या किए, चार्ज को, इस पॉजिटिव चार्ज को जो यहाँ पर था ना, यहाँ से खिसका करके यहाँ लेकर के गए, इसको कोई छेड़छाड़ नहीं की, इसको भी कोई छेड़छाड़ नहीं की, इसको यहाँ लेकर के आ गए, ठीक है, वो तो मेरा काटी ठोक के फिक्स है, ये भी काटी ठोक के फिक्स कर दिए, इसको यहाँ से यहाँ लेकर के आ गए, ठीक है, यहाँ लेकर के आ गए। उसके बाद देखो तो क्या होगा, इन दोनों चार्ज के बीच की दूरी इन दोनों चार्ज के बीच की जो दूरी है वो दूरी मेरा क्या हो गया, कम। तो दूरी क्या हो, कम हो गया, तो इसके और इसके बीच रिपल्सन का फोर्स तो मेरा बढ़ जाएगा, इसके और इसके बीच रिपल्सन का फोर्स क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो जैसे ही हम लोग यहाँ पे छोड़ेंगे, जैसे इस चार्ज को छोड़ेंगे तो क्या होगा, ये इसको धक्का दे करके बोलेगा ना जाओ, ये इसको फिर से धक्का दे करके क्या है यहाँ पहुंचा देगा। अच्छा ठीक है, और इसके और इसके बीच का जो दूरी बढ़ा था तो फोर्स मेरा क्या हो गया था, कम। इसके और इसके बीच का दूरी बढ़ने से फोर्स मेरा कम हो गया था, तो ये कम ताकत से उधर धकेल रहा था, लेकिन ये जो है इसके पास आ गया तो ये बहुत ज्यादा ताकत से इसको क्या करेगा, इधर धकेलेगा। तो ये कम ताकत से उधर धकेला, ये ज्यादा ताकत से इसको इधर धकेला, तो फिर से ये वापस कहाँ आ जाएगा, यहीं आ जाएगा। सेम उसी तरीके से अगर हम लोग इसको इस तरफ भी खिसकाते हैं, छोड़ेंगे तो फिर से ये वापस यहीं आ जाएगा। अच्छा, हम लोग एक बात और जानते हैं, principle of superposition for electric force पढ़े हुए हैं, उसमें ये बात है कि दो चार्ज के बीच लगने वाला फोर्स को तीसरा चार्ज वगैरह से मतलब नहीं होता। तो हम क्या कहते हैं, इसके द्वारा लगने वाला फोर्स पे अगर ध्यान ना दे, सिर्फ इस पर अगर फोकस करें, तो हम लोग यहाँ पर था जब चार्ज, तो इसको यहाँ से खिसका के यहाँ लेकर के आएंगे, इसके पास लेकर के आएंगे, छोड़ेंगे तो फिर से ये इसको क्या करेगा, उधर धकेल देगा। वैसे भी इस सिचुएशन में ये फिर से इधर आएगा ही। अच्छा ठीक है, और जैसे ही जब यहाँ पहुंचेगा तो उधर से इधर लगने वाला फोर्स और इधर से इधर लगने वाला फोर्स मेरा फिर से नेट जीरो हो जाएगा, यहाँ पे आके चार्ज रुक जाएगा ना। इसको जैसे ही इधर खिसकाएंगे यहाँ पे, तो जैसे ही ले जाएंगे, छोड़ेंगे तो ये इसको धक्का देके उधर दूरी कम हो गया तो बहुत ज़्यादा ताकत से इधर धकेल देगा, और इसके बीच के बीच की दूरी ज़्यादा हो गई है तो ये कम ताकत से उधर धकेलेगा या ज़्यादा ताकत से उसको इधर धकेलेगा, तो फिर से ये वापस आएगा। और जैसे जैसे आते आते जब यहाँ आएगा तो इधर का दूरी और उधर का दूरी सेम, ये एक मिडिल वाला पॉइंट है, बीच वाला पॉइंट है ना, नल पॉइंट। तो इधर से लगने वाला फोर्स उधर से लगने वाला फोर्स, नेट फोर्स जीरो। इस दिशा में तो मेरा क्या है, स्टेबल इक्विलिब्रियम जैसा हमको लगा, इस तरफ हम दिखलाएं, खिसकाएं, इधर इधर खिसकाएं, तो हमको लगा क्या कि ये ए मेरा क्या है, स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है, क्योंकि कहीं भी खिसका के छोड़ रहे हैं तो वापस आ रहा है। लेकिन जैसे ही इसको हम क्या करते हैं, जरा सा ऊपर नीचे खिसकाते हैं, मान लो यहाँ पर लेकर के आ गए, यहाँ पर लेकर के आ गए प्लस क्यू चार्ज को, टेस्ट चार्ज को यहाँ था ना, सॉरी हाँ, अगर हम इसको क्या करते हैं, यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज था, यहाँ से खिसका के यहाँ लेकर के आ जाते तो क्या होता, क्या छोड़ने के बाद वापस यहाँ आता? देखो तो ये पॉजिटिव चार्ज इसको क्या करता है, इधर धकेलता, ये पॉजिटिव चार्ज इसको क्या करता है, इधर धकेलता, तो एक फोर्स इधर से एक फोर्स इधर से, नेट फोर्स इस पर किधर लगता, उधर लगता कि नहीं, एफ नेट, नेट फोर्स इधर लगता तो उधर भाग जाता कि नहीं, हल्का खिसकाते छोड़ते तो ये उधर भाग जाता। अगर हम इसको इधर भी खिसकाए होते, इसी ये जो टेस्ट चार्ज था इसको उधर खिसकाने के बजाय इधर भी खिसकाए होते, तो प्लस क्यू चार्ज पे ये इधर से क्या करता, इधर फोर्स लगाता, ये इधर से क्या करता, इस पर इधर फोर्स लगाता, नेट फोर्स मेरा इधर हो जाता, फिर भी ये क्या हो जाता, यहाँ पे ले आने के बाद छोड़ते तो ये क्या हो जाता, भाग जाता। तो लाइन के अलोंग तो मेरा स्टेबल जैसा काम कर रहा है, रूप दिखला रहा है, लेकिन इधर जरा खिसकाते हैं तो स्टेबल जैसा रूप नहीं दिखला रहा है। जबकि स्टेबल इस पॉइंट को, स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन वाला पॉइंट है उसको होने के लिए हम लोग चाहे किसी भी दिशा में अगर इसको खिसकाएं तो मेरा छोड़ने के बाद वापस आना चाहिए, लेकिन इधर और इधर खिसकाने पे तो हो रहा है, लेकिन इधर नहीं ना हो रहा, ले जाएंगे छोड़ेंगे तो वापस नहीं ना आ रहा, इसलिए हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि the point A is an unstable equilibrium point. The point A is an unstable equilibrium point. ठीक है, ये चीज़ हम लोग यहाँ पर समझा दिए, बस इसको इतना ही रहने देते हैं। हमको पता है कि इस वाले में थोड़ा बहुत दिक्कत, स्क्रीनशॉट ले लिए है ना, इसमें थोड़ा सा दिक्कत रह जाता है, ठीक है, तो उतना कंफ्यूज नहीं करना है, दिमाग नहीं लगाना है ज़्यादा। स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन और अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन दोनों पढ़ा हुआ होना चाहिए, ठीक है, तो अच्छा रहेगा ये सब टॉपिक वगैरह को। बस अब इसको इतना ही रहने देते हैं।